वेगी वेल्कम टु माई नी व्लॉग नए व्लॉग में स्वागत है तो आज कसी नैसा है मेरी हो गई यह साइकल पंचर तो यही है दिक्कत अभी जाना पड़ेगा फिलाल बनवाने के लिए तो अभी चलते हैं फिलाल बनवाने के लिए लेकिन मुझे उस साम का प्लैन बना आज दिखाते हैं आपको कितनी तेज धूप हुई है तो आप खेत की जुताई हो चुकी है बस धान बैठाने के लिए तो अब बनवाते हैं चलते हैं तो है दुकान है जो की पंचर यहां पर बन जाएगा हमारा तो दोस्तो साइकल की रिपेरिंग स्टाट हो चुकी है यह पर बनने के लिए तयार है साइकल तो बन चुकी अब सिधा चलते हैं घर तो अभी हम लोग को आपको दिखाते हैं दूसरी लोकेशन पर तो आई अब चलते हैं पानी पीते हैं तो दोस्तों हम लोग अभी पानी पी रहे हैं तो पानी पी कि आपको घर को रिवील करेंगे तो हम लोग इस घर का दिविल देखे तो अभी ज़िस खाते आपको घर कैसा है तो आइए चल्ते दिखा दिखा अंदर तो यहां पर आपको अंधेरा दिख रहा होगा तो अभी आम आपको लाइट चलाके दिखा देते हैं तो यहां पर गाईश एक रूम है इसे भी दिखाते हैं लाइट कटी हुई है इन्वाइटर है तो यहां पर यह सोने उने का यहां पर समान है और यहां पर टीवी भी है रिस्तदार अगर यहां पर आते हैं तो आपको सोने के लिए मिल जाएगा यहां पर और इस रों की देखते हैं गाइस क्या है इसमें सारा समान हुआ पड़ा हुआ है इसमें भी अंदेरा है तो गाइस उजाल हम लोग कट चुके हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं तो दोस्तों अभी आपको हम लोग कीचन उचन दिखाते हैं, तो अभी अंदेर आया है, तो अभी लाइट जला लेते हैं, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर खाना भी ना बनता है गया है, सब कुछ है, इस फ्रीज में आप भी देश सकते हैं, क्या क्या है, यहाँ पर समान सब्सक्राइब करते हúsica तो साम को यहीं बनेगा कोड़ा की सब्जी बनेगी तो हम लोग खाएंगे यहाँ पर तो इस गर में रूम में अंधेरा है तो अभी लाइट जलाते हैं तो यहाँ पर देख लिजिए गाइस भाईया का रूम है तो अभी फिलाल नहीं है वो इसलिए खाली है अभी दोस्तों हम लोग आ चुके च्छत पर क्योंकि घूमने के लिए फिलाल अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करें अभी दोस्त दो हैं जो खेलने गए हैं तो अभी साम हो जाएगी तो फिर क्या करेंगे अभी लोग आएंगे तो आपसे मिलवाते हैं तो अभी वीडियो को यहीं पर तो दोस्तों यह गाउं का अचार अभी हम आपको दिखाते हैं खोल कर तो यह देखी जी गाउं का देशी अचार है यहां पर नहाने का इसमें सब कुछ आइटेम यहाँ पर समान पड़ा हुआ यहाँ पर तो अभी हाथ को धोते हैं गुड मॉर्निंग दोस्तों हम लोग आ चुके सुभे और दूसरे मौसी जी के घर पर आ चुके यह तो आपको दिखा देते हैं यहाँ पर देख लिजी पीछे भी है और यह भी है पीछे भी खेत है अभी आपको हो सकता दिखा भी दें और हम लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं बैटोड लेकर सब कुछ बैठे हुए हैं गेद भी है और समय पर आपको टूल दे देते हैं तो यहाँ पर देखिए अभी घ बन रहा है बस लदना ही बाकि और सब तयार हो चुका जया पर फुलूर भाई आ चुके तो अभी चलते है दातुन ले सब जगा फिरी जूरी सब रखा हुआ है इसके अंदर है दातुन यहां पर देखे मिल गई सीधा चलते है बाहर और आपको भीले चलते है दौब में दोस्तों दातों नहीं करना पड़ता है क्योंकि दास्ति से साब ज़्यादा होता है अब पीछे जो खेट दिख रहा है वो हमारी दूर मोसी हैं वहाँ पर अब अब सब खेट ही हमारा सब का बस दो दिन मुझे कईस रहना है याँ पर क्योंकि पापा और मम्मे आ रहे हैं दिली से तो मुझे जाना परेगा चाबी में घज से ताला मार के लेते आया हूं सूदोस्तों भी खाना यहां पर है डाल है आचार है और चावल है रोटी है यह है बाई इंतजार कर रहा है तो उसे भी देना पड़ेगा थोड़ा सा धोड़ा सा तोड़की से भी दे देते हैं लोग जा रहे हैं अब बच्चे नहां रहा है नहाने जा रहा हैं विया आपको दिखाते हैं हम लोग आ ऐगा बहुत ही तगडी अगहां कि नहां हो अगर आप रहें गाउं में अगर रहेंगे तो आपको ऐसे सी चीजी को Body अपना कूद रहे हैं यहां पर देखिए गाइस यहां पर पुलूर भी निकार मेरा भी मन कर रहा है ना आने के लिए लिकिन मैं सोच रहा हूं कि अभी ना नहा हूं क्योंकि अगर इस मन आ लिया तो मुझे जुखाम बुखार हो जाते हैं और इस ब्लॉक को यहीं पर एंट क साथ आपीज यह पर दो सूब बाय लाए